हेलो दोस्तों, इस समय हम हैं sashastra seema bal यानी कि SSB की Official Website पर और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSB में निकली वेरियस वैकेंसीज के बारे में। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये है दोस्तों वो सर्कुलर जो कि SSB की तरफ से निकाला गया है, sashastra seema bal. आप देख सकते हैं दोस्तों, government of India, ministry of home affairs, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों कौन-कौन से पोस्ट पर वैकेंसीज निकली हुई हैं उसके बारे में हम आपको पहले बता देना चाहते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों नेम ऑफ पोस्ट और यहाँ पर ये कैटेगरी वाइज वैकेंसीज की डिटेल्स दी हुई है, ठीक है। तो सबसे पहले है दोस्तों यहाँ पर नेम ऑफ पोस्ट में constable driver for male only, इसकी दोस्तों टोटल वैकेंसीज हैं 574। उसके बाद में है कांस्टेबल लेबोरेटरी असिस्टेंट, इसकी टोटल 21 वैकेंसीज हैं। उसके बाद में कांस्टेबल वेटरनरी, इसी तरह से दोस्तों constable tailor, painter, plumber, carpenter, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर फीमेल के लिए भी है कांस्टेबल आया, फीमेल के लिए वैकेंसीज हैं पेंटर, टेलर, उसके बाद में कोबलर, गार्डनर, कुक, उसके बाद में कुक फीमेल, ठीक है, वॉशरमैन। तो यहाँ पर दोस्तों क्या है कि कांस्टेबल SSB में कांस्टेबल ट्रेड्समैन और कांस्टेबल ड्राइवर की यहाँ पर काफ़ी सारी वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो हम जानते हैं इन्हीं वैकेंसीज के बारे में डिटेल में। तो दोस्तों हम आपको लेके चलते हैं यहाँ पर। अभी आप अगर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको eligibility condition for above said post are as under, मतलब ऊपर जो पोस्ट दी गई हैं उनके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशंस आपकी क्या होगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं constable driver only for male, मतलब कांस्टेबल ड्राइवर के लिए जो आपकी एज लिमिट होगी वो 21 से 27 साल होगी और उसके लिए आपको दोस्तों मैट्रिकुलेशन और equivalent from a recognised board, मतलब आपके लिए ट्वेल्थ सॉरी टेंथ पास होना जरूरी है और आपके पास में एक हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस होना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों कांस्टेबल लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए 18 से 25 साल एज है, इसके लिए आपको matriculation with science from a recognised board और इंस्टीट्यूट, ठीक है, should have a certificate in laboratory assistant course from an institute institution recognition by central government और स्टेट गवर्नमेंट, मतलब आपके लिए आपका जो सर्टिफिकेट होना चाहिए लेबोरेटरी असिस्टेंट का और आप टेंथ पास होना जरूरी है आपको, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों कांस्टेबल वेटरनरी 18 से 25 साल एज है, इसके लिए भी आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी वो टेंथ पास होगी। उसके बाद में कांस्टेबल आया फॉर फीमेल, ये दोस्तों लेडीज़ के लिए है, गर्ल्स के लिए है। तो कांस्टेबल आया कि यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं इसके लिए एज लिमिट होगी आपकी 18 से 25 साल, ठीक है। 18 से 25 साल अगर आपकी एज है तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं।
इस भर्ती में शामिल होने के लिए आपके लिए जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी वो दोस्तों matriculation with science from a recognise board और इंस्टीट्यूशन, मतलब आपके लिए टेंथ पास होना चाहिए साइंस के सब्जेक्ट से, ठीक है। और दोस्तों आपको possession possessing the first aid examination pass certificate from Red Cross Society और should be trained die, ठीक है। Only one year experience relevant field, मतलब आपके लिए क्या है, एक साल के एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है। उसके बाद constable carpenter, plumber and painter, इनके लिए तीनों के लिए आपकी एज लिमिट 18 से 25 साल होगी। आपको टेंथ पास होना जरूरी है। Two years work experience in respective trade, और आपके लिए दो साल का दोस्तों जो है वर्क का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिस्पेक्टिव ट्रेड में। अभी आपको यहाँ पर दोस्तों बहुत सारी पोस्ट ऐसी हैं जिनमें आपसे एक्सपीरियंस और सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। तो दोस्तों सर्टिफिकेट तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर सर्टिफिकेट नहीं होगा तो आपके लिए इस भर्ती में से अनक्वालिफाइड कर दिया जाएगा, मतलब डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो दोस्तों मेरी नेक्स्ट वीडियो आएगी इस वीडियो के बाद में, जिसमें मैं आपके लिए बताऊंगा कि अगर आपके पास में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको वो कैसे मिल सकता है, ठीक है। तो अगर आपके लिए जानना है कि आपके पास में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है और आपके लिए इसमें फॉर्म कैसे भरना है और आपके फॉर्म रिजेक्ट भी ना हो, तो मैं दोस्तों आपके लिए जल्दी ही एक वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें मैं आपकी इस प्रॉब्लम के लिए सॉल्व कर दूंगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा कि हमारे चैनल को आपको करना होगा सब्सक्राइब। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। कांस्टेबल, उसके बाद में यहाँ पर कांस्टेबल, कुक, वाशरमैन, बार्बर, सफाई वाला, water carrier, water tailor, gardener and cobbler, ये सारी जो पोस्ट हैं दोस्तों इनकी जो आपकी एज होगी वो 18 से 23 ईयर्स, मतलब 18 से 23 साल ली जाएगी। आपको टेंथ पास होना जरूरी है। टू इयर्स वर्क एक्सपीरियंस, उसके बाद वन ईयर सर्टिफिकेट होगा आपके पास में, two years diploma from recognise industrial training institute, ठीक है। Multi qualified trade test, note में आप देख सकते हैं यहाँ पे multi skilled candidates will be given preference, मतलब मल्टी स्किल मतलब ये जो सफाई वाला, वाटर कैरियर और ये आपका गार्डनर है, कॉबलर है, अगर आपके पास में दो तीन ट्रेड के एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हैं तो आपके लिए क्या है दोस्तों प्रेफरेंस दिया जाएगा, मतलब आपके लिए जो है वो वरीयता दी जाएगी, हिंदी में जो बोलते हैं वरीयता दी जाएगी, ठीक है। तो ये तो होगी दोस्तों इनकी वैकेंसीज की डिटेल। अब आपको बता दें कि यहाँ पर दोस्तों ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर जाएंगे तो दोस्तों online application are invited from citizen of India, Nepal और भूटान, मतलब इंडिया, नेपाल और भूटान के जो कैंडिडेट्स होंगे वो कैंडिडेट्स इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। तो तीन देशों के लिए, मतलब आपको शायद पता नहीं होगा कि नेपाल और भूटान के कैंडिडेट्स भी यहाँ पर हमारी आर्मी में और फोर्सेस में भर्ती होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसकी जो आपकी पे मैट्रिक्स होगी ये बता देना जरूरी है आपके लिए। पे लेवल थ्री में आएंगे और इक्कीस हज़ार सात सौ से सिक्सटी नाइन थाउजेंड हंड्रेड रुपये पर मंथ तक आपकी जो है वो सेवेंथ पे कमीशन के बाद में आपकी सैलरी होगी, ठीक है। उसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स पे बात कर लेते हैं दोस्तों। तो इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, आपके लिए W W W dot S S B recruit dot government dot in पर आपको जाकर अपनी एप्लीकेशन को फिलअप करना है। नेक्स्ट मेरी जो वीडियो आएगी दोस्तों उसमें मैं आपके लिए ये भी बताऊंगा कि आपको इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप कैसे करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की तारीख है वो रिमोट एरिया, मतलब ये जो एरियाज दिए गए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाले पूरे, इनमें क्या है, अगर आप इन एरियाज के रहने वाले हैं तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपके लिए 37 डेज़ का टाइम मिलेगा ये नोटिफिकेशन रिलीज होने से। मतलब अगर आज नोटिफिकेशन रिलीज हुई तो इसके 37 डेज़ के अंदर आपको जो है वो अपनी application fill up online fill up करनी होगी। और अगर आप इन एरिया के नहीं हैं तो आपके लिए 30 दिन का टाइम दिया जाएगा। ये देख सकते हैं, the closing date for receipt of application will be 30 days from the date of publication of advertisement in employment news except the remote area. तो रिमोट एरिया कौन कौन से हैं, ये वाले दिए गए हैं। अभी दोस्तों मैं आपके लिए बताऊंगा फ्री जॉब अलर्ट की Official Website पर लेकर इसके बारे में कुछ और ज़्यादा डिटेल में। तो टोटल वैकेंसीज जो हैं दोस्तों वो आप देखेंगे यहाँ पर 1522 है, मतलब 1522 वैकेंसीज के लिए यहाँ पर पोस्ट के लिए आपकी नोटिफिकेशन रिलीज की गई है। Name of post SSB constable online form 11/8/2020 के लिए ये पोस्ट डेट है, मतलब 11/8 के बाद में आप इसकी जो लास्ट डेट होगी दोस्तों वो आप डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट 28 जुलाई 2020 है, मतलब 28 जुलाई 2020 से 27 अगस्त 2020 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप रिमोट एरिया के हैं तो आपके लिए 37 डेज मिलेंगे। रिमोट एरिया अगर आपको नहीं पता है तो आपको मैं इसी वीडियो में पीछे बता चुका हूँ कि कौन कौन से एरिया जो हैं वो रिमोट एरिया में आते हैं। एज लिमिट आपकी 21 से 27 साल है, ठीक है। सीरियल नंबर 1 के लिए, सीरियल नंबर 2 से 6 के लिए 18 से 25 साल है और सीरियल नंबर 7 से 16 के लिए 18 से 23 साल है, ठीक है। तो कौन कौन से सीरियल नंबर की बात कर रहे हैं हम, ये वाले, ठीक है, यहाँ पर जो सीरियल नंबर दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों पोस्ट वैकेंसीज की डिटेल आपकी ये मैं बता चुका हूँ आपके लिए। अगर आपको इसको ऑफिशियल नोटिफिकेशन चाहिए तो आप यहाँ से आके इसको जा सकते हैं और आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मेन मेन बातों पर हम ध्यान दे लेते हैं अभी कि आपकी जो ऑनलाइन पंद्रह सौ पंद्रह सौ बाईस पोस्ट पे आपकी वैकेंसीज हैं, सभी पोस्ट के लिए आपको टेंथ पास और एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। उसके बाद में दोस्तों आपकी एज लिमिट 18 से 27 साल तक दी गई है। उसके बाद में दोस्तों आपकी सैलरी बहुत अच्छी है, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी हैं, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये भर्ती में आप सेलेक्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। बहुत अच्छी वैकेंसीज निकली हुई हैं, आप सभी इसमें जाकर फॉर्म भरें। अगर आपके पास में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। अगली वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा कि आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को कैसे प्राप्त कर लेना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।